Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
भगवान बुद्ध ही पभू हैं, प्रभु हैं या महाप्रभु हैं। आप अगर कभी जमीन पर, भू पर, पृथ्वी पर, पृथ्वी पर, अर्थ पर या भूमि पर सोए हैं और नीचे आपने कोई चादर या कोई बिस्तर नहीं बिछाया है और अपना कान अगर आप जमीन से सटाकर बिल्कुल चिपकाकर थोड़ा सा ध्यान लगाते हैं तो एक आपको आवाज अपने कानों में आती है, बहुत भारी आवाज होती है इस तरह की, जैसे ये दरअसल जो आवाज है ये पृथ्वी की, पृथ्वी की, भूमि की, भू की आवाज है, अर्थ की आवाज है। ये आती कहां से है? पृथ्वी के अंदर सभी जानते हैं जब ज्वालामुखी फटता है तो आग निकलती है, अंगारे निकलते हैं, लावा निकलता है, मैग्मा निकलता है। पृथ्वी के अंदर आग ही आग भरी पड़ी है और जो पृथ्वी के अंदर जितना भी मटेरियल है वो सारा का सारा तरल है, पिघला हुआ है आग की गर्मी की वजह से। इसके कोर में, इसके सेंटर में तो कहते हैं कि सूरज के बराबर तापमान अभी भी मौजूद है। और इसके ऊपर यानी कि अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में, स्पेस में अगर आप देखेंगे चंद्रमा से तो अर्थ तीन तरह से घूमती है। एक तो सूरज के चारों तरफ घूमती है, एक अपनी धुरी पे, अपने एक्सिस पे घूमती है और एक अपने एक्सिस से थोड़ा सा एंगल लेके घूमती है, जिससे मौसम बदलते हैं। तो ये जब घूमती है तो ये हवा से घर्षण बल लेती है, जो बियर और टीयर होता है हवा का, वहां से एक रेजिस्टेंस पैदा होता है, उससे एक आवाज पैदा होती है और जो नीचे से मैग्मा होता है उसकी एक आवाज साउंड आती रहती है। इसलिए पृथ्वी जीवित है और इसमें हमेशा आवाज आती रहती है। जब कभी मनुष्य ने शब्द बनाने यानी आवाज बनानी सीखी होगी, क्योंकि सबसे पहले तो सरा और सर आए थे, ए आ ई उ, तो वो बार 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 इसकी कॉपी करते होंगे और इसको कहते होंगे कि ये जो है, इशारा करते होंगे, ये भू, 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 भूमि जैसी जो ये भय है, यानी इतनी भारी आवाज आ रही है। इसलिए जब शब्द का विकास हुआ तो ब, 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 भय से बह पड़ गया और ये भूमि पड़ गया। दरअसल इसको भू कहने लगे। पाली में, पक्ति भाषा के अंदर, प्राकृतिक भाषा में, नेचुरल भाषा में पृथ्वी को भू कहते हैं, यानी भू।
और भू जो होती है, यानी धरा या पृथ्वी जो होती है, अगर इसके जंगल साफ कर कर कोई इसका खेत बना दे और खेत का जो बनाने वाला होता है, स्वामी होता है, उसको कहते हैं पै भू। यानी जिसने ये पकाई है, जिसने ये पकाकर तैयार की है भूमि, जिसने इसको खेत में बदला है, उसको पभू बोलते हैं। और पभू को बोलते हैं मालिक, यानी स्वामी बोलते हैं उस लैंड का, उस जगह का। तो भगवान बुद्ध चूंकि एक किसान परिवार से, कस्सक परिवार से रहे हैं, कस्सी चलाते रहे हैं, और सभी जानते हैं कि उनके कुल के अंदर, उनके गोत के अंदर जो गौतम उनका लाइनेज है, वहां जब वो धान बुआ करते थे तो एक हजार हल चला करते थे। इतने बड़े वो पभू थे, यानी महापभू थे। महापभू मतलब बड़े वाले पभू। दरअसल हर किसक को, हर किसान को, हर फार्मर को पभू के नाम से जाना जाता है, पभू या पभू। बाद में जब इसको संस्कृत किया गया तो एक इसमें आधा रह लगा दिया गया। आधा रह पाली का नहीं होता, संस्कृत भाषा का होता है, तो इसको प्रभु बोला गया। यानी कि जितने भी लोग हैं जो प्रकृति में जिन्होंने खेती को पकाया है, जमीन को पकाया है, उन सबको पभू और प्रभु बोला जाता है पुरानी भाषा के अंदर। इसलिए अगर आप देखेंगे तो पुराने जितने भी गांव हैं और उनमें जितने भी नाम हैं उसमें पभू नाम, प्रभु नाम बहुत ज्यादा मिलेंगे। प्रभुदास, प्रभु सिंह, प्रभुलाल। तो ये पभू और जो प्रभु नाम है ये मोस्टली भारत के अंदर किसानों के नाम रहे हैं और किसानों के ही ये काम रहे हैं। आपने एक शब्द सुना होगा, आज के समय बहुत चलता है, कहते हैं कि अगर आपको बैंक से लोन लेना है तो आपको कोलेटरल रखने हैं। कोलेटरल मतलब गिरवी रखने का सामान है, मगर इसको पाली भाषा में कहते हैं प्रभुत्व रखना है, प्रभुत्व। और संस्कृत करके इसको प्रभुत्व बोला गया, यानी प्रभुत्व। प्रभुत्व का मतलब है वो भूमि जो आपके अपने अधिकार क्षेत्र में है, जिसके आप अपने मालिक हैं, जिसके अपने मालिक हैं। तो इसको प्रभूतियां बोलते हैं, प्रभूतियां बोलते हैं या कोलेटरल बोलते हैं। तो ये जो प्रभुत्व शब्द है या प्रभुत्व शब्द है, ये प्रभु से ही आया हुआ है। इसलिए जो प्रभुत्व बोलते हैं कि उसका प्रभुत्व है या वो उसका स्वामी है, उसका मालिक है, ये प्रभुत्व शब्द पाली का ही शब्द है।
इसलिए भगवान बुद्ध जो कृषक थे, किसान थे, वो अपनी सारी की सारी जो भू थे उसके पभू थे और वो उनकी पभूतियां थीं। पर अब इसका जो अर्थ है वो संस्कृत होने के बाद में पूरा का पूरा 180 डिग्री एंगल पर घुमा के उल्टा कर दिया गया है। दरअसल अब जो प्रभु है वो मालिक को बोला जाता है। फिर ऐसा बोलने लगे कि कोई चमत्कारिक कोई व्यक्ति है या कोई चमत्कारिक ऐसी चीज है जो सारे काम कर सकती है, तो उसको प्रभु बोलने लगे। प्रभु एक इस तरह का नाम होने लगा जैसे कोई गॉड से संबंधित है, यानी गॉड जैसा ही ये होने लगा और लोग इसको इसी तरह से जपने लगे, इसी तरह से मानने लगे। जबकि ये पाली का शब्द है जो सिद्धार्थ गौतम यानी जो बुद्ध हैं उनके जो दादाजी थे सिंहनु, वो सबसे बड़े पभू थे, महापभु थे। आज के समय कह सकते हैं कि महाप्रभु थे, क्योंकि वो सबसे बड़े किसान थे, सबसे बड़े कृषक थे, सबसे ज़्यादा उनके पास में भू थी, सबसे बड़े भूमि थी। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं।